हेलो एवरीवन, राधे राधे। आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ रामनवमी के दिन किस प्रकार पूजा की जाती है। रामनवमी के दिन सुबह के समय होती है दुर्गा जी की पूजा, क्योंकि ये नवरात्रि का जो है ना आखिरी दिन होता है। तो उसके बाद जो है ना आप रामनवमी की पूजा कर सकते हैं। आप चाहे तो शाम के समय भी जो है ना रामनवमी की पूजा कर सकते हैं, बिल्कुल सादा सिंपल तरीके से। मैंने यहाँ पर थाली देखिए सजा ली है। जिस जगह आप पूजा करने वाले हैं उस जगह सबसे पहले जो है ना हल्दी से उस जगह को आप लीप ले। अगर हल्दी थोड़ी सी कम है तो थोड़ा सा गंगा जल डालकर भी जो है ना उस जगह को आप शुद्ध कर सकते हैं। उसके बाद जो है ना वहाँ पर जो है ना आप जाकर चौक बना लें। अगर आपको चौक बनाना नहीं आता तो मेरी तरह इस तरह से स्वास्तिक भी जो है ना आप बना सकते हैं। इसके ऊपर जो है ना आपको रखना है पटा या चौकी। तो आपके पास छोटा सा पटा है तो उसे भी रख सकते हैं, अगर चौकी है तो उसे रख लीजिए। उसके ऊपर आपको बिछाना है पीले कलर का वस्त्र, क्योंकि भगवान श्री रामचंद्र को पीला वस्त्र बहुत प्रिय है। तो पीले कलर का ही वस्त्र आप बिछाएं, क्योंकि भगवान राम जो है ना श्री हरि का ही रूप है और श्री हरि का फेवरेट कलर है पीला कलर। तो यहाँ पर जो है ना हमने उनके आसन के लिए पुष्प बिछा दिए हैं। अगर आपके पास फूल थोड़े से कम है तो आप यहाँ पर चावलों का भी यूज़ जो है ना कर सकते हैं। तो इस तरह से आसन दे, भगवान को हमेशा जो है ना आसन देकर ही विराजमान किया जाता है। इस फूलों के आसन के ऊपर हम भगवान श्री रामचंद्र की जो है ना तस्वीर रख देंगे। अगर आपके पास मूर्ति है तो आज के दिन जो है ना आप मूर्ति का भी जो है ना पूजन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा हम जो है ना बीच में चावलों का पुंज रखकर इस पर रखेंगे हम घी का दीपक, क्योंकि जब भी कभी कोई हम पूजा करते हैं, पूजा शुरू करने से पहले सबसे पहले दीपक को ही प्रज्वलित किया जाता है। तो हम सब हम लोग भी जो है ना सबसे पहले चला लेते हैं, जला लेते हैं दीपक। तो इस तरह से दीपक जला ले और हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि जिस कामना के प्रति हम इस पूजा को कर रहे हैं वो हमारी कामना पूरी हो और हमारी पूजा जो है ना निर्विघ्न संपन्न हो। सबसे पहले आपको दीपक का पूजन करना है। एक फूल लिया है, फूल में रोली चावल लगाकर दीपक का पूजन कर दें। उसके बाद एक फूल लिया है हमने, उससे उस फूल में थोड़ा सा जल लेकर हम तस्वीर के ऊपर छिड़क देंगे। बहुत ज़्यादा जल मत छिड़कना, नहीं तो तस्वीर खराब हो जाएगी। थोड़ा शुद्धि के लिए जल छिड़का जाता है बस। तो जल छिड़क दिया है। इसके बाद जो है ना हम लगाएंगे चंदन। तो मेरे पास जो, जो है ना छोटा सा उत्साह है चंदन घिसने का, लग रहा है ना बड़ा क्यूट, मुझे बड़ा अच्छा लगा है ये। अब आप पूछोगे दीदी ये कहाँ मिला, तो जहाँ पूजा का सामान मिलता है ना वहीं से मैं लेकर आई थी। बहुत पुराना है, सफाई की जब मुझे दिख गया था। तो बस सबसे पहले जो है ना गणेश जी को आप चंदन लगाइए। सभी देवी देवता जो है ना इस फोटो में विराजमान है। आप जिस भी फ़ोटो की पूजा कर रहे हैं अगर उसमें गणेश जी विराजमान ना हो ना तो अलग से गणेश जी की स्थापना ज़रूर करें, बहुत ज़रूरी होता है। तो इस तरह से जो है ना गणेश जी को आप विराजमान कर ले। मैंने इसलिए विराजमान करके दिखाए हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। अगर आपके पास गणेश जी की फ़ोटो तस्वीर नहीं है तो सिपाड़ी रूपी गणेश जी बनाकर उनकी भी जो है ना आप पूजा कर सकते हैं, क्योंकि भगवान भाव के भूखे हैं। किसी मूर्ति या किसी तस्वीर में ऐसा दिखाई दे ऐसा ज़रूरी नहीं है, हमारी भावनाओं में भगवान होना चाहिए। तो बस इसके बाद हमने चावल चढ़ा दिए हैं। उसके बाद जो है ना हम कलावा रूपी वस्त्र जो है ना भगवान को अर्पित करेंगे। सबसे पहले सीता मैया को रोली का टीका तो लगा दूं मैं, तो यहाँ पर रोली का टीका लगा दिया है। कलावा रूपी दो दो वस्त्र जो है ना आपको अर्पित करने हैं, तो मैंने यहाँ पर गणेश जी पर वस्त्र अर्पित कर दिया। उसके बाद हम देखिए श्री रामचंद्र जी को वस्त्र अर्पित कर देंगे। अगर पीले कलर का कोई दुपट्टा अगर आप लेकर आए हैं तो वो भी जो है ना उन्हें अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद आप जनेऊ चढ़ा दीजिए, गणेश जी पर भी आप जनेऊ चढ़ा दीजिए, रामचंद्र जी पर भी आप जनेऊ चढ़ा दीजिए। उसके बाद जो है ना सीता जी को करेंगे हम लाल कलर का फूल अर्पित करेंगे, क्योंकि महिलाओं को जो है ना खासकर लाल कलर बड़ा अच्छा लगता है। किस किस को लाल कलर का अच्छा लगता है मुझे ज़रूर बताना। उसके बाद हमने बहुत सारे फूल जो है ना सभी देवी देवता इस फोटो में सब बहुत सारे देवी देवता हैं, सबको जो है ना खूब सारे फूल हमने अर्पित कर दिए हैं। आप चाहे तो माला भी जो है ना पहना सकते हैं, आपकी इच्छा है। मैं आपको बिल्कुल सरल तरीका बता रही हूँ। इसके बाद जो है ना लेनी है आपको पाँच मेवाएँ। पांच मेवाओं का ये भोग जो है ना आज के दिन लगाया जाता है। तो पांच मेवाएं अर्पित कर दें भगवान को। और हाँ, सुबह के समय आपने जो हलवा पूड़ी माता रानी के लिए बना के रखा था ना, उसमें से ही थोड़ा सा भोग अलग निकाल के रख लें रामनवमी की पूजा के लिए। तो शाम के समय से जो है ना उसी का भोग आप लगा सकते हैं। अगर आप चाहें तो लड्डुओं का भी भोग लगा सकते हैं, लड्डू मार्केट से मंगवा लें या आप बना लें, जैसा देखिए आपके पास टाइम हो। इसके बाद जो है ना आज रामायण की पूजा बहुत ज़रूरी होती है। रामायण जो है ना आज के दिन आप दान भी कर सकते हैं। सबसे पहले आपको रामायण का पूजन करना है। हल्दी चंदन लगाकर रामायण पर चढ़ा देंगे, पुष्प चढ़ा दीजिए। अगर आप नई रामायण लेकर आए हैं तो उस पर स्वास्तिक बनाकर उसका अच्छे से प्रॉपर तरह से पूजा करें, आरती करें रामायण की। तो इस तरह से जो है ना की जाती है। जब भी आप किसी को रामायण अगर दान देना चाहते हैं तो हमेशा नई रामायण लाकर ही दान करें। अपनी पढ़ी हुई रामायण कभी किसी को दान नहीं की जाती, उसको हमेशा अपने पास ही रखें। और हर एक घर में एक रामायण का होना बहुत ज़रूरी है। रामायण एक ऐसा ग्रंथ है जिसे पढ़ने में बहुत आनंद आता है। इसके बाद मैंने एक पुष्प लिया है, उसमें थोड़ा सा अबरक लगा लिया है, सिंदूर देखिए आज मुझे मिला नहीं तो गुलाल लगा दिया है, हल्दी लगा दी है। और इस तरह से जो है ना भगवान को आपको अर्पित करना है। आप सिंदूर ज़रूर ले लेना, मुझे मिल नहीं पाया है। इसके बाद जो है ना हमने एक नारियल लिया है। नारियल आज के दिन फल स्वरूप जो है ना रामचंद्र जी को अर्पित किया जाता है। तो भगवान राम को आप इस तरह से फल अर्पित कर दें और बाद में इसे प्रसाद के रूप में फोड़कर खा लिया जाता है। सीता मैया भी इस फोटो में विराजमान है, तो सीता मैया को हमने सुहाग का सामान अर्पित कर दिया है। बाद में सामान को आप यूज़ भी कर सकते हैं, आप दान भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। इसके बाद जो है ना आप चाहें तो आज से आप रामायण का पाठ करना शुरू कीजिए, बहुत अच्छा होता है। और रामायण एक ऐसा ग्रंथ है जो मतलब अगर आप सच्चे दिल से आप पढ़ लोगे ना तो आपके मन में बहुत शांति आ जाएगी। और दूसरी बात, आपकी जो भी मनोकामना है ना वो बहुत जल्दी पूरी हो जाएगी। बहुत अच्छा ग्रंथ है। हाँ, जो लोग पहली बार पढ़ते हैं उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल लगता है, लेकिन बहुत अच्छा ग्रंथ है, ज़रूर पढ़े अपने जीवन में। ये जीवन जो है ना बार बार नहीं मिलेगा, तो इस इस जीवन में जो है ना रामायण ज़रूर पढ़ें आप। इसके बाद देखिए, रामचंद्र जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में जो है ना रामनवमी बनाई जाती है। तो जब भी हमारे यहाँ कभी किसी का जन्मदिन होता है तो हमारे बड़े बूढ़े यही सलाह देते हैं कि दीपदान जन्मदिन के दिन आपको ज़रूर करना चाहिए। तो मैंने पांच दीपक आटे और घी के जो है ना बनाकर यहाँ पर तैयार कर दिए हैं। तो दीपकों आज जो है ना मैं दीपकों का दान करूँगी। पाँच, ग्यारह, इक्कीस दीपक, देखिए जितनी आपकी सुविधा है उतने दीपकों का जो है ना आप दान कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर दीपक तैयार हो गए हैं। चावलों के आसन के ऊपर आपको दीपकों को विराजमान करना है, दीपक का पूजन करना है, उसके बाद करनी है आपको आरती। तो आरती में अपने सभी परिवार वालों को शामिल करें, क्योंकि आज हमारे रामचंद्र जी का जन्मदिन है तो सबको शामिल होना है। उसके बाद आपको लेना है एक पीला झंडा। आज के दिन अपने घर में एक पीला झंडा ज़रूर लगाएं। आपके घर के वास्तु दोष को एकदम ख़त्म करता है। छोटी मोटी दिक्कतें तो ये झंडा ही ख़त्म कर देता है। तो इस तरह का झंडा अपने घर की छत पर आपको लगाना है, याद रखें। जहाँ एंट्रेंस होता है ना वहीं आप लगा दें। दक्षिण दिशा में भी झंडा बहुत अच्छा होता है। उसके बाद जल का अर्घ दे दें। जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे।